नमस्ते दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, बहुत सारी महिलाओं को ऐसा लगता है कि अगर हम प्रेग्नेंट हैं और बहुत सारी हेल्दी चीज़ें खाते हैं, अगर हम कोई भी छोटी सी मिस्टेक करते हैं अपने खाने पीने में या दिनचर्या में, तो हमारे बच्चे का कलर काला हो जाता है। बहुत सारी महिलाओं ने ऐसे अनुभव भी शेयर किए हैं कि हमारा बेबी का कलर काफ़ी ज़्यादा डल है, हमारे या हमारे हस्बैंड का तो ऐसा नहीं है, बट बेबी का कलर डल है। तो ऐसा क्यों होता है? क्या कुछ गलतियाँ होती हैं जो pregnancy के दौरान हो जाती हैं, या फिर ये एक आम बात है जो कि बाद में जाकर सही हो जाएगा? तो ऐसे बहुत सारे डाउट हैं। बहुत सारे महिलाओं को ऐसा भी लगता है कि हम कुछ पर्टिकुलर फ्रूट्स खाएंगे या फिर कुछ हमारे खाने पीने में ऐसी चीज़ें हैं जो हमें नहीं लेना है, तो इससे बेबी का कलर फेयर हो जाएगा। तो क्या एग्जैक्टली सही होते हैं जो वैज्ञानिक रूप से परीक्षण में भी सामने आए हैं, वो सभी बातों पे इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं, हम जानने वाले हैं डिटेल्स में। तो ये वीडियो आपके लिए बेहद इंफॉर्मेटिव, नॉलेजेबल होने वाली है। साथ ही साथ आपके जितने भी प्रश्न हैं आपके बेबी से रिलेटेड रंगों को लेकर के, ये सारी आपकी दूर होने वाली है। फ्रेंड्स देखिए, यूँ तो बेबी का जो कलर होता है या फिर नेचर होता है या फिर उसके रूप रंग की बातें होती है या फिर उसके नेल्स हो गए, हेयर्स हो गए, ये सब कुछ डिपेंड करता है जीन्स पे। कई बार माँ की जीन्स बच्चे में ज़्यादा होती है और पिता की जीन कम आती है। तो आपने जब बर्थ के बाद बच्चे को देखा है तो कई बार आपने सुना भी होगा कि ये बच्चा तो बिल्कुल मम्मी के जैसा दिखता है, ये बच्चा बिल्कुल पापा के जैसा दिखता है। तो बेसिकली जो वैज्ञानिक कारण होता है वो ये होता है कि ये सारी चीज़ें जीन्स पे डिपेंड करती है। बट फ्रेंड्स, हमारे इंडियन कल्चर में कुछ ऐसे भी फूड होते हैं, जैसे कि बहुत सारी महिलाओं का मानना है कि अगर हम पीले रंग के या लाल रंग के फ्रूट्स खाते हैं या फिर खाने में ऐसी कोई चीज़ खाते हैं जैसे कि गाजर हो गया, टमाटर हो गया, तो इन सब के चीज़ों के सेवन की वजह से या फिर बीट रूट हो गया, तो ये सब खाने की वजह से अनार है, तो हमारा बच्चे का कलर काला हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, जो हेल्दी डाइट होता है वो आपको नेचुरल चीज़ों से ही मिलता है। जो चीज़ें मैंने बताई हैं आपको अभी, वो सारी नेचुरल होती हैं और इनका बेसिक काम होता है विटामिन्स की पूर्ति करना और आयरन की पूर्ति करना। कई सारी महिलाओं को ये भी लगता है कि आयरन के सप्लीमेंट्स खाने से बेबी का कलर काला हो जाता है। बट फ्रेंड्स, मैं आपको ये बताऊं कि अगर आयरन की कमी होती है तो हीमोग्लोबिन लेवल कम हो जाता है, जिसकी वजह से बच्चे का विकास सही से नहीं हो पाता है, क्योंकि यूट्रस के अंदर बच्चे का संपूर्ण विकास ऑक्सीजन, आयरन और आपके हीमोग्लोबिन और विटामिन्स पे ही डिपेंड करता है। अगर आप बच्चे को ये सारी चीज़ें भरपूर मात्रा में नहीं देंगे तो बर्थ के बाद बहुत सारे बच्चे कमज़ोर होते हैं, दिखाई देते हैं, बहुत सारी विकृति भी उनमें आ जाती है। सो कभी भी फ्रेंड्स, जो रेड कलर के फूड हैं जो नेचुरल सोर्सेज से हमें मिलते हैं, तो वो हानिकारक नहीं होते हैं। उनमें प्रचुर मात्रा में विटामिन्स होते हैं, उनमें प्रचुर मात्रा में फाइबर होते हैं, मिनरल्स होते हैं कई प्रकार के, और सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट आयरन होता है। इसलिए आपको चुकंदर, गाजर, इसके अलावा फ्रेंड्स जो भी हेल्दी फ्रूट्स होते हैं उन सब का सेवन करना ज़रूरी है। और बाय the way iron के सप्लीमेंट्स तो एक भी दिन स्किप नहीं करनी है। कई महिलाओं के हीमोग्लोबिन परसेंटेज कम होने की वजह से हमें जो हीमोग्लोबिन है उसके भी बहुत बार ट्रीटमेंट देनी होती है। उसके अलावा फ्रेंड्स बच्चे का ग्रोथ कम हो जाता है, प्रीमैच्योर डिलीवरी भी हो, हो जाती है इस वजह से। सो हीमोग्लोबिन का एक अच्छा परसेंट होना महिला के शरीर में बेहद इंपॉर्टेंट है। एक हेल्दी महिला के शरीर में 12 से लेकर 16 परसेंट तक हीमोग्लोबिन होना चाहिए, बट 11 पॉइंट भी it's enough for you, अच्छा होता है, बट इससे नीचे नहीं होना चाहिए। ऐसी कंडीशन में आपको तुरंत डॉक्टर ये सजेस्ट करते हैं कि आप बीट रूट खाइए, आप गाजर खाइए, अनार का जूस लेना स्टार्ट करिए ताकि आपका हीमोग्लोबिन अच्छा हो जाए। इसलिए कभी भी आयरन सप्लीमेंट आपके बेबी का कलर डिसाइड नहीं करता है, ना ही न्यूट्रिशनल फूड करते हैं। अब फ्रेंड्स हम बात करते हैं वो कौन-कौन सी चीज़ें जो आपके बेबी के लिए अच्छा नहीं है, आपकी pregnancy के लिए अच्छा नहीं है। सो वो फूड होते हैं ऐसे जिसमें बहुत ज़्यादा आपको तीखा, मसालेदार चाइनीज़ फूड जिसमें बहुत ज़्यादा सॉसेस डाले जाते हैं, केमिकल से बने हुए। इसके अलावा जो पैकेट बंद फूड होते हैं जिसको अच्छा और फ्रेश रखने के लिए बहुत सारी केमिकल मिलाई जाती है। इसके अलावा जो फूड होते हैं जो पैकेट बंद होते हैं, फ्रेश फ्रूट नहीं होते हैं, जूसेस नहीं होते हैं, उनका सेवन आपको नहीं करना चाहिए, इसमें हाई कैलोरी की मात्रा होती है। इसके अलावा फ्रेंड्स आपको जो है बहुत ज़्यादा पिज़्ज़ा, पास्ता, बर्गर नहीं खाना चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। इसके अलावा बहुत ज़्यादा बेकरी प्रोडक्ट नहीं लेना है। तो ये सारी चीज़ों से दूरी बना के रखनी है। इसका आपको हेल्थ बेनिफिट कम मिलता है और नुकसान ज़्यादा होते हैं। इसलिए जितने फ्रेश फ्रूट्स, फ्रेश वेजीज आप खाएंगे उससे आपको भरपूर मात्रा में जितने भी इम्पॉर्टेंट मिनरल्स, विटामिन्स होते हैं, आयरन ऑफ सोर्सेस होते हैं, उसकी पूर्ति हो पाती है। साथ ही साथ आपको कभी भी एसिडिटी की प्रॉब्लम, अपच की प्रॉब्लम नहीं होती है। बच्चे को मूव करने में भी आसानी मिलती है अगर उसका अच्छे से आ, सारा विटामिन ऑफ सोर्सेस कंप्लीट होता है तो। एक और बात फ्रेंड्स, जब भी बेबी पैदा होता है तो उस समय उसका स्किन काफ़ी जल्दी जल्दी से चेंज होता है। जब उसकी मालिश होती है तब वो चेंज करता है। इस अकॉर्डिंग बच्चे के पाँच साल तक डेवलपमेंट फिजिकली, मेंटली होती रहती है। उसमें स्किन भी एक बहुत इंपॉर्टेंट भाग होता है। तो स्किन का कलर जो है वो आप इमीडिएट डिसाइड नहीं कर पाते हैं। कई बार स्किन का कलर ब्लैक दिखाई देता है इमीडिएट, लेकिन बाद में वो फेयर हो जाता है। इसलिए स्किन के कलर पे आपको बिल्कुल भी ध्यान न देते हुए बच्चे का जितना डेवलपमेंट, जितना अच्छे से भरण पोषण हो पाए उस पर ध्यान देना चाहिए।
स्किन का टोन अपने आप ही चेंज करता रहता है। और स्किन का कलर कई बार ऐसा भी होता है कि मदर फादर का फेयर है, बच्चे का ब्लैक ही है, पाँच साल का हो गया बच्चा फिर भी, तो ये कई बार डिपेंड करता है आपके फैमिली बैकग्राउंड पे भी। कई बार दादाजी की फैमिली में किसी का कलर डल है तो उस पर भी बच्चे का कलर जा सकता है और इवेंचुअली ऐसे ही नानी दादी के साइड हो पाता है। सो friends, ये जैसा कि मैंने बताया कि मेडिकली रिसर्चेज में ये साबित हो चुकी है कि ये जीन्स पे डिपेंड करते हैं। तो बेबी का बहुत जो फीचर्स होता है, बहुत ज़्यादा जो नेचर होता है, वो फैमिली बैकग्राउंड पे भी डिपेंड कर सकता है। इसलिए कभी भी आपको स्ट्रेस इन बातों का नहीं लेना है। आपको अपनी pregnancy में पूरा ध्यान रखना है, पूरे अच्छे से ख्याल रखते हुए अच्छी चीज़ों का सेवन करना है ताकि कोई भी कॉम्प्लिकेशन ना आए। अगर मन में कोई और भी सवाल चल रहे हैं तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकती हैं या पूजा घर संसार इंस्टाग्राम की आईडी, फेसबुक पेज पे भी मुझे फॉलो कर सकती हैं। इसी होप के साथ इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लाइक करने में कोई भी कंजूसी ना करें और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेक श्योर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर ले ताकि ऐसे ही मेरे वीडियोस के डेली आपको सबसे पहले जानकारी प्राप्त होती रहे। सो दोस्तों, अपना पूरा ध्यान रखिए। Take care guys, thanks for watching.